जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DefenceGyan यूट्यूब चैनल। आज हम जानेंगे M1 Garand जो राइफल है उसके बारे में, जो कि अमेरिका की 30 कैलिबर राइफल थी। और कई लोगों का क्वेश्चन आता है कि क्या हम M1 Garand को भारत में खरीद सकते हैं, और सच में इसका जो आंसर है आपके लिए ही फेवरेबल है। तो आज हम जानने वाले हैं M1 Garand जो अमेरिकन 30 बोर राइफल है उसके बारे में। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरे अंत तक जरूर। M1 Garand जो राइफल थी ये gas operated semi automatic rifle थी। इसको अमेरिकन जो सैनिक थे उनके द्वारा यूज किया जाता था। ये जो था उनका स्टैंडर्ड इशू वेपन था और 1936 के बाद उनको इशू किया गया था। इसको डिजाइन किया गया था 1928 में और इसको डिजाइन किया गया था अमेरिकन कनाडियन जो व्यक्ति थे जॉन गैरांड ने। और ये जो राइफल थी काफ़ी फेमस हुई, अमेरिका के सोल्जर्स ने इसको यूज किया करीब करीब 1956 तक और 1958 तक, और अब भी अमेरिका में जो ड्रिल होती है उसमें यूज की जाती है M1 Garand। और बाद में जो सिविलियंस थे उन्होंने भी इसको यूज किया हंटिंग के लिए, कई जो अन्य तरीके हैं स्पोर्ट्स के लिए इसको यूज। M1 Garand को कई युद्धों में यूज किया गया और द्वितीय विश्व युद्ध यानी वर्ल्ड वॉर टू में तो इसको बहुत ही बड़े पैमाने पे यूज किया गया था। उस टाइम पे एक मॉडर्न गैस ऑपरेटेड जो राइफल थी और इसको जो कई जो अमेरिकन सोल्जर्स के जनरल थे, कई जो मतलब वॉरियर थे, उन्होंने इसको मतलब काफ़ी अच्छी राइफल बनाया था और कहा था कि ये सदी का उस टाइम पे बेस्ट वेपन है। उसके बाद ही जो रशियंस ने अपने लिए ए के फोर्टी सेवन का निर्माण किया था और ब्रिटिश ट्रूप्स जो यूज कर रहे थे वो थ्री not three use कर रहे थे। बात की जाए इसके वेट की, तो जो इसका वेट था वो 4.31 केजी था। वहीं जो इसकी लेंथ थी वो 43.5 इंच थी। वहीं जो बैरल लेंथ थी वो इसकी 24 इंच। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस हथियारों से रिलेटेड और जो डिप्लोमेटिक न्यूज होती है उससे रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहां आप अपने क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। वहीं जो इसमें कार्ट्रिज यूज होता था, यानी जो इसका कैलिबर था, बुलेट जो यूज होता था उसका वो 30 कैलिबर था और इसको पॉइंट थर्टी जीरो सिक्स राइफल भी कहते थे। और ये जो कैलिबर था ये स्प्रिंगफील्ड कंपनी ने 1906 में डेवलप किया गया था और 30 इसका कैलिबर हो गया और जीरो सिक्स जो है वो 1906 जो ईयर है वहाँ से लिया गया है। तो इसका जो कैलिबर है इसी वजह से इसको 3006 राइफल भी कहते हैं। और भारत में भी आई ओ एफ जो है वो बनाती है एक 3006 राइफल, यानी इसी कैलिबर में और इसी के कैलिबर के बेस्ड के ऊपर। बात की जाए इसके रेट ऑफ फायर की, तो जो अच्छा शूटर था वो इसमें करीब करीब 40 से 50 राउंड फायर कर सकता था, क्योंकि क्या था इसमें 8 राउंड क्लिपर मैगजीन लगती थी, जैसी मैगजीन खाली हो जाए आपको दोबारा डालनी होती थी 8 राउंड। तो उस हिसाब से इसका जो रेट ऑफ फायर था वो भी सही था, 40 से 50 राउंड एक अच्छा शूटर फायर कर सकता था। वहीं जो बात की जाए इसकी इफेक्टिव रेंज की, तो जो इसकी इफेक्टिव रेंज थी वो 550 मीटर थी, तो काफ़ी अच्छी खासी रेंज थी। इसका जो प्राइस था उस जमाने में करीब करीब पिचासी डॉलर था, लेकिन आज के ज़माने में इसका जो प्राइस है वो इक्विवेलेंट हो जाता है करीब करीब बारह सौ डॉलर के। और अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये, क्या भारत के नागरिक इसको खरीद सकते हैं? तो आप इसको इस तरीके से खरीद सकते हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। बहुत से लोगों ने भारत में M1 Garand को मंगाया था 1984 से, क्योंकि 1984 में करीब करीब भारत सरकार ने बैन लगा दिया था, किसी भी प्रकार के सिविलियन वेपन को हम इंपोर्ट नहीं कर सकते 1984 के बाद। तो जिन लोगों ने भी भारत में 1984 से पहले M1 Garand मंगाई थी, अगर वो बेचना चाहते हैं तो आप उनसे खरीद सकते हैं। ये तरीका था जिसके जरिए आप इसको खरीद सकते हैं। अब पूछते हैं आपसे एक क्वेश्चन, आपकी फेवरेट राइफल कौन सी है जो खासकर गैस ऑपरेटेड बोल्ट एक्शन या कह सकते हैं कि वर्ल्ड वार फर्स्ट या वर्ल्ड वार टू में से कोई फेमस हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।